कि chiragpaswan को इस गठबंधन से ही बाहर करना चाहिए, जो ब्लैकमेल और, और दबाव की राजनीति पर जिसका राजनीति ही टिका हो। तो बिहार में तो कहा जाता है कि पहलवान दिखाइए, तो पहलवान तो हम लोग दिखा चुके हैं। अब जो दावा कर रहे हैं उनके पास पहलवान है कि नहीं है ये न पूछिए। राजस्थान और मध्य प्रदेश में तो ये नोटा से भी हार गए, बिहार के उपचुनाव में इनकी जमानत जब्त हुई, लेकिन chiragpaswan जिसके पास कोई जनाधार नहीं है, अगर वो छह सीट की बात कर रहे हैं जिनके पास एक सांसद नहीं है, हमारे पास तो लड़ने वाला, भिड़ने वाला और जीतने वाला ये पहलवान है। हमारे सभी सांसद चट्टानी एकता के साथ हमारे नेता आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के नेतृत्व में खड़े हैं।
देखिए, लोकसभा चुनाव नज़दीक है, जिसको लेकर अब तैयारियां तमाम पार्टी जो है वो करने लगी है, लेकिन अभी भी पेच बिहार में फंसा हुआ है। एनडीए अभी भी अपने उम्मीदवारों की सूची जो है बिहार में जारी नहीं कर रही है, क्योंकि बता दें कि chiragpaswan और पशुपति कुमार Paras को लेकर चर्चाएं गर्म हैं। एक तरफ chiragpaswan छः सीटों की डिमांड कर रहे हैं, तो पशुपति कुमार Paras जो है वो पाँच सीटों पर कह रहे हैं कि हमको भी पाँच सीट चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं एक खबरें हैं कि पशुपति कुमार Paras को दो सीट पर सेट करने की बात चल रही है। हमारे साथ राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रवक्ता चंदन जी हैं। दो सीटों पर लग रहा है आप लोग को सेट करने के लिए एनडीए चाह रही है।
देखिए, अब आप आकलन कोई सा भी लगाइए,
हम्म।
हम भाजपा के ऑल वेदर फ्रेंड हैं।
हम्म।
2014 से ही माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ हम रहे।
हम्म।
अब सीट बंटवारा होना है, लेकिन मेरी जहां तक जानकारी है सारा फार्मूला सेट हो चुका है। 14 तारीख को जब माननीय मुख्यमंत्री जी विदेश यात्रा से जब दिल्ली पहुंचेंगे तो उस समय इसकी घोषणा हो जाएंगी।
तो कितना सीट मिल रहा है?
हमको तो देखिए, हमारे 5 सांसद हमारे साथ थे और अगर आपको याद होगा तो कुछ ही समय पहले भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी के समक्ष सभी सांसदों का फिजिकल परेड हमने करा दिया है। तो बिहार में तो कहा जाता है कि पहलवान दिखाइए, तो पहलवान तो हम लोग दिखा चुके हैं। अब जो दावा कर रहे हैं उनके पास पहलवान है कि नहीं है ये न पूछिए। हमारे पास तो लड़ने वाला, भिड़ने वाला और जीतने वाला ये पहलवान है। तो हमारे सभी सांसद चट्टानी एकता के साथ हमारे नेता आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के नेतृत्व में खड़े हैं। और मीडिया के भी सामने अभी हमारी राष्ट्रीय परिषद की बैठक हुई patna में, वहां हमारे अभिभावक आदरणीय पशुपति कुमार Paras जी के नेतृत्व में सभी लोग खड़े थे आप लोग के सामने। तो कहाँ इसमें कोई विषय है? अब कोई हवा में अगर बात करे, किसी का तार अगर महागठबंधन के साथ जुड़ता हो, जिसको यहाँ पर आठ सीटें मिल रही हो, अब वो समझे हमारी तो सीटें कंफर्म है।
ये कहा जा रहा है कि chiragpaswan को चार सीट मिलेगी और पशुपति
देखिए, कहने पर मत जाइए, हम लोग तो राजनीति करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के ऑल वेदर फ्रेंड हैं।
chiragpaswan क्या है?
देखिए, chiragpaswan 2020 में कहाँ थे? इसी गठबंधन से न बाहर निकले, 136 सीट पर चुनाव लड़े, राघोपुर में जाकर तेजस्वी प्रसाद यादव को चुनाव जितवाए ना। पच्चीस हजार वोट अगर भारतीय जनता पार्टी का कम हो गया तो वो किसके खाते में गया? वह chiragpaswan के खाते में गया ना, तभी ना तेजस्वी प्रसाद यादव चुनाव जीते। हसनपुर में तेज प्रताप यादव को किसने चुनाव जितवाया? भागलपुर हो, कई ऐसी सीटें हैं, तकरीबन छह, तो किसने मदद किया या किसी से छिपा हुआ है? अभी मध्य प्रदेश और राजस्थान में चुनाव लड़ने चले गए, उसी जगह पर गए जहां भारतीय जनता पार्टी सीटिंग थी। तो ये क्या संकेत है? कभी उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री और हमारे जैसे करोड़ों युवाओं के प्रेरणा स्रोत योगी आदित्यनाथ के खिलाफ chiragpaswan अगर सौ उम्मीदवार उतारते हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी को विचार नहीं करना चाहिए? राजस्थान और मध्य प्रदेश में तो ये नोटा से भी हार गए। बिहार के उपचुनाव में इनकी जमानत जब्त हुई। एमएलसी के छह सीटें जहां भारतीय जनता पार्टी के भी खिलाफ ये चुनाव लड़े। तो देखिए, गठबंधन में बड़े भाई की भूमिका में भारतीय जनता पार्टी है और उनको तय करना है कि जिसके पास कोई जनाधार नहीं है, जिसने कभी भी साबित नहीं किया हो कि वोट उसके साथ है, वो वोट का ट्रांसफर कर सकता है।
उपेंद्र कुशवाहा भी पार्टी में हैं, मांझी जी भी हैं, कैसे सेट होगा ये तमाम चीज़? आप पाँच पे से कम मानने को तैयार नहीं।
देखिए, उपेंद्र कुशवाहा हों या जीतन राम मांझी जी हैं, दोनों गठबंधन के सम्मानित नेता हैं। एक बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं, एक पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं। उनका जनाधार है, वह नेता हैं, सम्मानित नेता हैं। लेकिन chiragpaswan जिसके पास कोई जनाधार नहीं है, अगर वो छह सीट की बात कर रहे हैं, जिनके पास एक सांसद नहीं है, जो कोई भी विधानसभा, विधान परिषद, यहाँ तक कि पंचायत का एक मुखिया का भी चुनाव जिसने नहीं जीता हो, वो अगर छह सीट पर भारतीय जनता पार्टी को ब्लैकमेल और दबाव की राजनीति करता हो तो बहुत हास्यास्पद और आश्चर्यजनक है।
कहा जा रहा है कि इसी कारण जो है उम्मीदवारों के लिस्ट जो है वो एनडीए जारी नहीं कर रही है, क्योंकि पेच जो है chiragpaswan, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी पर फंसा हुआ है।
कोई पेच नहीं फंसा हुआ है। देखिए, chiragpaswan अपने राजनीतिक अभिभावक आदरणीय लालू प्रसाद यादव के शरण में जाएंगे। जो
हाँ, उनको आठ सीट का ऑफर हो गया।
जो देखिए प्रधानमंत्री के सभा से दूरी बनाता हो वह गठबंधन का कभी शुभचिंतक नहीं हो सकता है। एनडीए में रहकर इंडिया गठबंधन का, के विचारधारा से सहमत जो हो, पूर्व में भी आप याद कीजिएगा तो देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने जब भारत में नोटबंदी का फैसला लिया था, chiragpaswan ने उस नोटबंदी पर प्रश्न उठाया था। माननीय प्रधानमंत्री ने अग्निवीर योजना का शुभारंभ किया तो chiragpaswan अपने आवास से राजभवन मार्च कर गए इनके विरोध में। 2020 के बाद आप देखिएगा कि chiragpaswan ने कभी देश के यशस्वी प्रधानमंत्री को Twitter पे जन्मदिन का विश नहीं किया। तो ये तो पसंद नहीं करते हैं माननीय प्रधानमंत्री को, और ऐसे लोगों को गठबंधन में रखकर गठबंधन की मर्यादा को तोड़ा जा रहा है। हम तो एनडीए के बड़े नेताओं से आग्रह करेंगे कि chiragpaswan को इस गठबंधन से ही बाहर करना चाहिए जो ब्लैकमेल और, और दबाव की राजनीति पर जिसका राजनीति ही टिका हो।